एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि आबू बड़े मजे से कैप्टन डुओ को ढूंढने के लिए बाहर निकलती है। दरवाजे के पीछे छुपकर किंगफेंग और उसका असिस्टेंट उस पर नजर रखे हुए होते हैं। फिर वो दोनों सीक्रेटली उसका पीछा करते हैं। आबू थोड़ी ही दूर गई होती है, तभी उसे रास्ते में ओल्ड मैन देख लेता है। वो उस पर नीडल से हमला करने की कोशिश करता है, पर तभी किंगफेंग अपने असिस्टेंट के साथ वहां आ जाता है। इस पर वो ओल्ड मैन उससे कहता है कि अच्छा, तो तुमने मुझे पकड़ने के लिए अपनी बहन को चारा बनाया था। इतना कहकर वो एक बॉम्ब फेंक कर वहां से भाग जाता है और जल्दी में वो अपनी पहचान का सबसे बड़ा सबूत पीछे छोड़ जाता है। इस पर किंगफेंग उस सबूत को यानी कि उसके मास्क को लेकर डॉक्टर के पास आता है। उसे पता चल चुका था कि वो ओल्ड मैन कोई और नहीं बल्कि उसका फैमिली डॉक्टर ही है, क्योंकि उसकी बॉडी से वही मेडिसिन की स्मेल आ रही थी जो स्मेल डॉक्टर की बॉडी से आती थी। वो उसे उनका मास्क दिखाता है, जिसे देखकर डॉक्टर काफी ज्यादा डर जाता है। किंगफेंग उससे पूछताछ करने की कोशिश करता है तो वो तुरंत एक जहर की गोली खा लेता है और कहता है कि मैं अपने मालिक से गद्दारी नहीं कर सकता। इतना कहकर वो मर जाता है। इस पर किंगफेंग काफी डिसअपॉइंट होता है क्योंकि उसे असली मास्टरमाइंड का पता नहीं चल सका था। इधर किंगयुन उसी जेड पेंडेंट का स्केच बनाती है जिसे उसने किंगये के पास देखा था। तभी वहां किंगफेंग आता है और वो उस स्केच को देखकर पहचान जाता है क्योंकि उसे उस पेंडेंट के बारे में पता होता है। उसे हैरान देखकर किंगयुन उससे पूछती है कि ब्रदर, क्या आप इसे पहचानते हैं? इस पर किंगफेंग कहता है कि नहीं, मुझे नहीं पता कि ये क्या है। तभी वहाँ कॉनक्यूबिन मदर आ जाती हैं और किंगयुन को बताती हैं कि उसके लिए जियाओ रुई की पार्टी से इनविटेशन आया है और क्वीन मदर ने उसके लिए पार्टी में जाने के लिए कई तरह के ड्रेसेस भिजवाए हैं। इस पर किंगयुन खुश होती है और पार्टी में जाने के लिए तैयारी करने चली जाती है। उसके जाने के बाद किंगफेंग कॉनक्यूबिन मदर से बताता है कि नेक्स्ट मंथ उसके फादर घर वापस आ जाएंगे। ये सुनकर कॉनक्यूबिन मदर खुश होती हैं। किंगफेंग कहता है कि किंगे की दिमागी हालत ठीक नहीं हो रही, जब फादर उसे देखेंगे तो हम उन्हें क्या जवाब देंगे। मैं फादर के आने से पहले किंगे को किसी दूसरी जगह ले जाकर किसी अच्छे डॉक्टर से उसका इलाज करवाना चाहता हूँ। इस पर कॉनक्यूबिन मदर कहती हैं कि ये तो काफी अच्छा आइडिया है, जनरल के आने से पहले किंगे ठीक हो जाए तो अच्छा रहेगा। इसके बाद किंगफेंग क्राउन प्रिंस जेंगली के साथ जियाओ रुई की पार्टी में जाता है। वहाँ जियाओ सैंग उनका वेलकम करता है। फिर वो तीनों एक फ्लावर के पास खड़े होकर अपने कार्टून वाली पेंटिंग बनवाते हैं। तभी वहाँ किंगयुन आती है। प्रिंस जेंगली उसे भरपूर इग्नोर करता है। फिर सभी अपने अपने टेबल पर जाकर बैठ जाते हैं। प्रिंस जेंगली किंगफेंग से किंगये के बारे में पूछता है। इस पर किंगफेंग कहता है कि वो घर पर है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वो यहाँ नहीं आई। फिर वो बात बदलते हुए जियाओ सैंग से कहता है कि तुम्हारी बहन पार्टी देकर खुद ही पार्टी में मौजूद नहीं है, आखिर वो कहाँ गई है?
इस पर जियाओ सैंग उसे बताता है कि वो कुछ काम से बाहर गई है, थोड़ी देर में आ जाएगी। इधर आबू किचन में बर्तनों से कैप्टन डुओ को ढूंढने के लिए एक एलियन डिटेक्टर बनाती है, जो कि काफी फनी दिख रहा होता है। वो खुशी खुशी उसे लेकर बाहर निकलती है। तभी वो बाहर पहरे पर मौजूद मेड जीली से टकरा जाती है। जीली उसे खतरनाक तेवर के साथ बाहर जाने से मना करती है। इस पर आबू उसे अपनी ईंट उठाकर मारने वाली होती है। तभी वहां जियांग आ जाती है और कहती है कि मालकिन अगर आपने इसे मारा तो कॉनक्यूबिन मदर नाराज हो जाएंगी। तभी वहां जियाओ रुई पहुंचती है और वो उसे लेकर अपनी पार्टी में आती है। वहां पहुंचते ही वो खाने की टेबल पर बैठ जाती है और फ्रूट्स उठाकर खाने लगती है। जिंगली उसे हैरानी से देख रहा होता है। इस पर आबू उसे अपना खाया हुआ आधा बनाना ऑफर करती है तो किंगफेंग उसके इस बिहेवियर पर उसे डांटता है, पर क्राउन प्रिंस उसे डांटने से मना करता है। तभी आबू प्रिंस जंगली की टेबल पर ड्रिंक देखती है और वो उसे पीने के लिए झटपट वहां पहुंच जाती है। इस पर जंगली भी खुशी खुशी उसे ड्रिंक का ग्लास देता है। आबू उसे लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाती है। इस पर उसे किंगी और जंगली की मुलाकातों के विजन से एक के बाद एक नजर आने लगते हैं और वो घबरा कर अपना सर पकड़ लेती है। न जाने क्यों उसे आज हार्ट ब्रोकन फील हो रहा होता है। वो वहां से भागती हुई चली जाती है। किंगफेंग भी उसके पीछे जाता है। उसकी आंखों से आंसू बहे जा रहे होते हैं। उसके साथ ही सब कुछ क्या हो रहा है उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। तभी वहां किंगफेंग आता है और उससे पूछता है कि उसे क्या हुआ है। आबू उससे कहती है कि वो बंदा कौन था, जब मैंने उसे टच किया तो मेरे दिल में दर्द होने लगा। किंगफेंग उसे दिलासा देता है और कहता है कि तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आबू थोड़ा बेटर फील करती है तो किंगफेंग उसे वहां से ले जाने लगता है। तभी आबू को बिल्लियों की आवाजें सुनाई देती हैं तो वो भागती हुई उन आवाजों को फॉलो करती हुई एक रूम में पहुंचती है। वहां ढेर सारी बिल्लियां होती हैं। वो कैप्टन डुओ को आवाज देती है। इस पर उसे एक बंदा नजर आता है जिसकी बॉडी पर कोई कपड़ा नहीं होता। उसके पास बस एक बोरी होती है जिसे उसने नीचे लपेटा होता है। तभी वहां किंगफेंग भी आ जाता है और वो आबू को उसे देखने से मना करता है। वो उसे पूछता है कि तुम कौन हो और बिना कपड़ों के यहाँ क्या कर रहे हो। इस पर कैप्टन डुओ आबू चाचा का नाम पुकारते हैं तो आबू समझ जाती है कि वो कैप्टन डुओ हैं। वो भी उन्हें हैरानी से कैप्टन डुओ कहकर पुकारती है तो कैप्टन डुओ को भी रियलाइज होता है कि उनका रूप बदल गया है। अब सारे व्यूअर्स ये सोच रहे होंगे कि कैप्टन डुओ कैट फॉर्म से ह्यूमन फॉर्म में बिना किसी ह्यूमन बॉडी के कैसे कन्वर्ट हो गए। तो मैं आपसे यही कहूंगी कि ये एक सीक्रेट है जो कि इस ड्रामे के लगभग बीसवें एपिसोड में रिवील होगा।
तो कैप्टन डुओ अपने ट्रांसफॉर्मेशन को देखकर हैरान हो रहे होते हैं। किंगफेंग दोबारा उनसे पूछता है कि तुम कौन हो और यहाँ इस हालत में क्या कर रहे हो। इस पर कैप्टन डुओ कहते हैं कि मुझे भी नहीं पता कि मैं कौन हूँ, फिर मैं तुम्हें कैसे बताऊं कि मैं कौन हूँ। मैं कोई ह्यूमन नहीं हूँ और पता नहीं कैसे मैं ह्यूमन बॉडी में कन्वर्ट हो गया। इस पर किंगफेंग किंगये से पूछता है कि क्या तुम इस बंदे को जानती हो। इस पर किंगये साफ मुकर जाती है और कहती है कि मुझे नहीं पता कि यह कौन है, पर मुझे लगता है कि ये कोई आवारा पागल है। उसकी ये बात सुनकर कैप्टन डुओ को उस पर बहुत गुस्सा आता है। इस पर किंगफेंग कैप्टन डुओ से पूछताछ करने के लिए अपनी तलवार निकाल लेता है और आबू किंगफेंग को मारने के लिए अपनी ईंट निकाल लेती है। तभी वहां जियाओ रुई आ जाती है और वो कैप्टन डुओ को बिना कपड़ों के देखकर हंसने लगती है। किंगफेंग उसे गुस्से से देखता है तो वो गार्ड से उन्हें ले जाने का ऑर्डर देती है। गार्ड्स कैप्टन डुओ को टांग कर वहां से लेकर चले जाते हैं। इधर प्रिंस जेंगली किंगये के बिहेवियर से डिस्टर्ब होता है। किंगयुन उसे बात करने की कोशिश करती है और वो उसे कहता है कि मुझे कुछ जरूरी काम से कहीं और भी जाना है। इतना कहकर वो वहां से जाने लगता है। तो जाते जाते किंगयुन की नजर उसके पेंडेंट पर पड़ती है। वो बिल्कुल किंगये के पास मौजूद पेंडेंट जैसा ही होता है। उस पेंडेंट को देखकर किंगयुन सैड हो जाती है और उसे यकीन हो जाता है कि हो न हो किंगये और क्राउन प्रिंस का कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है। इधर जियाओ रुई किंगफेंग और किंगये को अपने साथ ले जाती है और उन्हें ड्रिंक ऑफर करती है। इस पर किंगफेंग उसे दोबारा कमरे में बिना कपड़ों के मौजूद बंदे के बारे में पूछता है तो जियाओ रुई उसे बताती है कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है, वो बचपन से ही थोड़ा मंदबुद्धि है, उसकी माँ एक नर्स थी और वो हमारे मैंशन में ही काम करती थी। उनकी मौत के बाद मैं उसकी देखभाल करती थी, पर एक दिन अचानक से वो कहीं चला गया और गायब हो गया, पर आज अचानक से इस हालत में वो वापस आया है। उसकी बात सुनकर किंगफेंग को जियाओ रुई ग्रेट लगने लगती है और उसे बिना कपड़ों वाले बंदे से सिंपैथी होने लगती है और पास ही बैठी आबू सोच में पड़ जाती है और कहती है कि मुझे लगता था कि मैं ही सबसे बड़ी बहानेबाज हूँ, पर इस प्लेनेट के लोग तो कहानियां बनाने में मुझसे भी ज्यादा माहिर हैं। यहीं ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.